हे फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका मेरी किचन में। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एकदम झटपट से बन जाने वाले बहुत ही टेस्टी पनीर पकोड़े की रेसिपी। एक बार आप अगर इस तरह से पनीर पकोड़े बना लेंगे ना तो बाज़ार के पनीर पकोड़े कभी नहीं खाएँगे। और ये इतने ज़्यादा सुपर सॉफ्ट होते हैं कि आप इन्हें बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो फिर चलिए देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाना है। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक मिक्सिंग बोल में एक कप बेसन ले लिया है। ये नॉर्मल बेसन है जो पैकेट में मिलता है। थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम इसका बैटर बनाएंगे। ध्यान रहे पानी थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है, क्योंकि जो बेसन होता है ना वो बहुत ज़्यादा एक बार में पानी डालेंगे तो गीला हो जाएगा। और बैटर आपको बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना है, थिक टाइप का ही बैटर बनाना है। ये देखिए कुछ इस तरह का बैटर बना लेना है। बस अभी मैंने सिर्फ पानी और बेसन डाला है और कुछ नहीं डाला। अब हम इसे ढक के रख देंगे आधे घंटे के लिए। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे कम से कम दस मिनट के लिए तो ज़रूर ढक के रखें। जब तक बेसन रेस्ट कर रहे हैं हम पनीर के इस तरह से लंबे-लंबे जो क्यूब्स हैं वो कट कर लेते हैं। तो आपने हमेशा जो पनीर के पकौड़े हैं वो चौकोर पीसेस में खाए होंगे। कभी इस तरह से मेरी तरह देखिए, जब भी मैं घर में पनीर पकौड़े बनाती हूँ ना तो पनीर को इस तरह से लंबाई में काट के बनाती हूँ, लंबे और थोड़े से मोटे, इस तरह के लंबाई के क्यूब्स में कट कर लेती हूँ। मैं अक्सर इसी तरह से बनाती हूँ, तो मैंने सोचा कि क्यों ना ये तरह से रेसिपी आपके साथ भी शेयर करूँ। तो आप चाहें तो चौकोर पीसेस भी कट कर सकते हैं या फिर इस तरह से लंबाई में काट लें पनीर को। यहाँ पे बेसन को रखे हुए आधा घंटा हो गया है। मैंने आधे घंटे के लिए इसको फूलने के लिए छोड़ दिया था। बस अब हम इसको एक से दो मिनट तक के लिए फेंटेंगे। अगर आपने इसको रेस्ट करने के लिए नहीं रखा है तो आप इसको पाँच मिनट के लिए फेंट लें, लेकिन अगर आपने इसको रेस्ट पे रखा होगा ना तो बस ये एक से दो मिनट फेंटना है खाली इसको, और ये जो बैटर है ना वो हमारा तैयार हो जाएगा। तो बस मैंने यहाँ पे इसको एक से दो मिनट फेंट लिया है। अब इसमें कुछ और चीज़ें ऐड कर देते हैं, जैसे दो तीन हरी मिर्चें बारीक कटी हुई, खूब सारा हरा धनिया बारीक कटा हुआ डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच अजवाइन, एक चौथाई चम्मच हींग, नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, थोड़ी सी चिल्ली फ्लेक्स डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर इसको चटपटा बनाने के लिए। अगर आप लहसुन खाना पसंद करते हैं या फ्लेवर उसका पसंद है तो दो तीन छोटी वाली लहसुन की कलियां कद्दूकस करके इसी में डाल दीजिए, बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये जो बैटर की है इसकी कंसिस्टेंसी मुझे भी थोड़ी गाढ़ी लग रही है, तो मैंने बस एक छोटा चम्मच पानी इसमें और ऐड कर दिया है। ये देखिए, बस इसी तरह की कंसिस्टेंसी हमें रखनी है, पतला इसको बिल्कुल भी नहीं करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। बैटर एकदम गाढ़ा-गाढ़ा होना चाहिए। अगर आप गाढ़ा बैटर बनाएंगे ना तो पकौड़े बहुत अच्छे बनेंगे। लास्ट में हम इसमें ऐड कर देंगे एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट जो कि है बेकिंग पाउडर। ये डालना है हमें सिर्फ एक चौथाई चम्मच। ध्यान रहे बेकिंग सोडा नहीं डालना है, मतलब मीठा सोडा नहीं डालना है, बेकिंग पाउडर डालना है। इससे क्या होगा कि जो हमारे पनीर के पकौड़े हैं ना एकदम सॉफ्ट मखमली मलाई जैसे बनेंगे। बस अच्छे से मिक्स कर देंगे और आप यहाँ पे बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, कुछ इस तरह की है। कोटिंग कंसिस्टेंसी होनी चाहिए जिससे कि जब हम इसमें पनीर के क्यूब्स डालें तो बेसन उस पर अच्छे से कोट हो जाना चाहिए। ये देखिए इस तरह से जब हम इस पनीर डाल रहे हैं तो ये कोट हो रहा है। बस इसी तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए हमें अपने बैटर के लिए। बहुत ज़्यादा पतला करेंगे ना तो अच्छे से कोट नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे बैटर रेडी है। तेल मैंने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल अच्छा गर्म होना चाहिए, ठंडे तेल में मत डालिएगा। एक एक पनीर के क्यूब्स को इस तरह से बेसन के बैटर में कोट करेंगे और तेल में डाल देंगे। कुछ सेकंड के लिए टच नहीं करेंगे, जैसे ये हल्के से फर्म हो जाएँगे तब हम इनको इस तरह से टच कर लेंगे। बिल्कुल डालते ही टच करेंगे तो जो कोटिंग है ना वो निकल जाएगी। और बस उलटते पलटते हुए हमें इस पर अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाने तक फ्राई कर लेना है। फ्लेम को हाई रखना है। तो बस यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे जो पकौड़े हैं इन पे बहुत अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। तब हम इनको ऑयल में से निकाल लेंगे। अगर आपको इन पकौड़ों को बच्चों के स्कूल में टिफ़िन में देना है तो आप चाहें तो जैसे बेसन और पानी को घोल के रात को ही रख दें तो सुबह आपको बहुत ज़्यादा फेंटना नहीं पड़ेगा उन्हें। बस पाँच मिनट में आपके ये पनीर पकौड़े बन के हो जाएँगे तैयार। इसी तरह से बस हम अपने बाकी के पकौड़ों को भी फ्राई कर लेंगे। बहुत ही झटपट से बन जाते हैं और सबको इतने पसंद आते हैं कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। हर कोई कहता है कि बहुत टेस्टी बने हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना ये रेसिपी आपके साथ भी शेयर की जाए। तो बस यहाँ पे ये हमारे पनीर के पकौड़े हो गए हैं बन के तैयार। बहुत ही टेस्टी बने हैं। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। मुझे आपके कमेंट्स या फिर सजेशन पढ़ के बहुत अच्छा लगता है। थोड़ा सा इसके ऊपर हम चाट का मसाला डाल देंगे इसके टेस्ट को और बढ़ाने के लिए। बड़ों को दे रहे हैं तो हरे धनिए की चटनी के साथ दे दें, बच्चों के टिफ़िन में दे रहे हैं तो टोमेटो केचप के साथ दें। और ये देख सकते हैं हमारे पनीर के पकौड़े इतने सॉफ्ट और इतने मुलायम, इतने मुँह में घुल जाने वाले एकदम मलाईदार पकौड़े बने हैं। और ये घंटों बाद भी इसी तरह से मुलायम बने रहेंगे, ये मेरी गारंटी है। आज की अगर ये छोटी सी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह की अच्छी अच्छी और रेसिपीज़ मैं आपके लिए डेली लेके आती हूँ। Thank you so much for watching.